सब्सक्राइब करें टेक सर्वाइवल यूटीव चैनल को और बेल अकुन को दबाए हैं लेटेस्ट टेकनोलोजी वीडियो सबसे पहले देखने को ही वट्सप गाइज तो फ्रेंड्स जहां पर न मैं आज आज आपके साथ बात करने वाला हूं Mio 10 9.5.16 का जो गलोबल बीटा अपडेट है वो फाइनली यार लॉंच कर दिया गया है या कहलेगे रोलिंग आट होना सबी डिवाइस के लिए स्टार्ट हो गया है जो के हमारे लिए फ्राइडे को इविनिंग में होता है जो के है पडिवाइस में देखने को मिलेगी या नहीं तो यार अगर तो आप भी यह सब कुछ जानना चाहते हो तो इस वीडियो को एंडिंग तक देख लीजेगा बिने स्क्रिप किये और अगर तो चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को प्रेस कर देजिएगा ताके नहीं आने वाली अपडेट्स आपके पास सबसे पहले पहुंए सके तो यहां पर मैं आपको बताता चलूँ जो आपकी अपडेट है जो कि MIO 10 9.5.16 की जो गलोबल वीटा अपडेट है यह फाइनल लौंज मतलब के पब्लिक रिजिस कर दी गई है और अगर तो आपको यह अभी तक देखने को नहीं मिली है आप अपने बेटर एप में जाकर चेकफार अपडेट पर क्लिक करकर देख लीजिये अगर तो यह आपको देखने को मिल जाए तो बेस्ट है अगर तो नहीं देखने को मिलती तो गबराने की नीट नहीं है आपको लिंक्स मिल जाएंगी डिस्कॉप्शन में आप वहां से डाउनलोड कर लीजिए और फाइ जिसका बता है जो हमें official देखने को मिलता है वो ही official हमें इफ़ी का देखने को मिल जाता है और यह जो ROM है यह भी officially है यह हमें MI की तरफ से provide किये जाते हैं तो आप यहां से install करके install कर सकते हैं इसमें आपको कोई भी दिक्त नहीं आएगी मतलब कि अगर आप Redmi 5A से belong करते हैं यह Redmi 5A से या उसके साथ Redmi Note 5 Pro या ऐसी कुछ devices से जिन में update मिलती रहती है यह अभी तक जो update है यह Redmi Note 7 या ऐसी devices के लिए नहीं आई है जो उनको पहले नहीं देखने को मिलती यह Redmi Note 4 की बात करूँ तो इसको भी देखने को नहीं मिली है जिन जिन डिवासित को देखने को मिली है आपको लिंक्स मिल जाएंग डिस्क्रफचन में आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं अगर तो आपके पास उनकी कोई डिवाइस है फिल्स इस वीडियो में इतनी ही तरफ इंफर्मेशन में ने शेयर करनी थी आज तो अगर तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सबस्क्राइब करके बैल आइक उनकर पैस कर लिएगा ताकि न्यूवाने वाली अपडेट साब के पास सबसे पहले पहुंच सके तो मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में अल्ला हाफ्यूज़